नमस्कार, आप देख रहे हैं prime tv और मैं हूं आपके साथ मुस्कान अजमानी। तो निकाय चुनाव के दूसरे चरण का दंगल आज से शुरू हो चुका है, यानी कि दूसरे चरण की जनता अपने मत का इस्तेमाल करती हुई आज दिखाई दे रही है। आपको बता दें कि सुबह सात बजे से मतदान शुरू हुआ है, जो कि शाम छह बजे तक चलेगा। इस दौरान जो प्रदेश के कई जनपदों में चुनाव होने हैं, आपको बता दें कि आज प्रदेश के अड़तीस जिलों की जनता अपने मत का इस्तेमाल करती हुई नजर आएगी। तो निकाय चुनाव के दूसरे चरण का सियासी दंगल अब शुरू हो चुका है। तो वहीं आपको बताते चले कि इस दौरान अड़तीस जिलों में मतदान होगा, जहां नौ मंडल शामिल है। तो सुबह सात बजे से voting शुरू हो चुकी है, जो कि शाम छह बजे तक चलेगी। तो इस दौरान आपको ये बता दें कि तमाम दिग्गजों की साख भी दांव पर लगी है, जहां एक तरफ ये दूसरा चरण भाजपा के लिए बड़ी चुनौती है, क्योंकि दो अगर दो हज़ार सत्रह के आंकड़ों की जिक्र करें तो दो सीटें ऐसी थी जहां पर बसपा के प्रत्याशी मेयर चुने गए थे। बरेली और अलीगढ़ की अगर हम बात करें तो यहां पर बीजेपी से उमेश गौतम चुनावी मैदान में उतरे थे और दो हज़ार सत्रह में चुनाव भी जीते थे। तो वहीं अलीगढ़ में मोहम्मद फुरकान चुनावी मैदान में उतरे थे बीएसपी की ओर से और उन्होंने जीत दर्ज की थी। तो वहीं मेरठ से सुनीता शर्मा भी बीएसपी की प्रत्याशी थी और उन्होंने भी जीत दर्ज की थी। तो निकाय चुनाव का जो रण है वो बेहद दिलचस्प होता जा रहा है, क्योंकि आज दूसरे चरण की जनता सुबह सात बजे से ही अपने मत का इस्तेमाल करती हुई नजर आएगी। तो दूसरे चरण का जो चुनाव है वो ग्यारह मई यानी कि आज सुबह सात बजे से ही लगातार जारी है। तो अड़तीस जिले के नौ मंडलों में यह चुनाव होगा। अड़तीस जिले में हम आपको बता दें कि मेरठ मंडल, बरेली मंडल के साथ ही कुल चित्रकूट मंडल, अयोध्या अयोध्या मंडल, बस्ती मंडल, कानपुर मंडल के साथ अलीगढ़ मंडल में आज जनता अपने मत का इस्तेमाल करती हुई नजर आएगी। और prime tv पल पल की अपडेट आप तक पहुंचा रहा है। सुबह सात बजे से prime tv की टीम ग्राउंड जीरो पर मौजूद है। किस तरीके से इंतजाम किए गए हैं, जो मतदान स्थल है उसके बाहर किस तरीके से सुरक्षा व्यवस्था कराई गई है, किस तरीके से जनता की सुरक्षा की जा रही है, उनको सुरक्षा का एहसास दिलाया जा रहा है। prime tv पल पल की अपडेट लगातार आप तक पहुंचा रहा है। तो निकाय चुनाव की जंग जो है वो लगातार जारी है और आज आखिरी रण है निकाय चुनाव का, यानी कि यूपी में निकाय चुनाव दो चरणों में होने थे। पहले चरण का चुनाव चार मई को संपन्न हो चुका है, तो वही आज ग्यारह मई को अड़तीस जिलों की जनता अपने शहर की सरकार को चुनने के लिए अपने घरों से बाहर निकल रही है, क्योंकि ये एक बड़ा दिलचस्प चुनाव होता है। उसमें हर एक क्षेत्र की, हर एक वार्ड की जनता, या यूं कहे कि हर एक मोहल्ले की जनता अपने घरों से बाहर निकलकर अपने क्षेत्र और शहर की जो सरकार है वो बनाती हुई नजर आती है।
तो ग्यारह मई यानी कि आज के दिन जनता दूसरे चरण के लिए अब घरों से बाहर निकल रही है, अपने मत का इस्तेमाल कर रही है और लगातार मतदान स्थलों के बाहर जो लोगों की लंबी लंबी कतारें हैं वो देखने को मिल रही है। और आपको बताते कि शहर की सरकार आज बनने जा रही है। आज शहर की सरकार के लिए प्रत्याशियों की किस्मत का फैसला कैद हो जाएगा। कहीं ई वी एम तो कहीं बैलेट पेपर के जरिए आज जनता अपने मत का इस्तेमाल भी करती हुई नजर आएगी। वहीं अगर सहारनपुर की बात करें तो यहाँ पर पहले चरण में चुनाव था। तो वहीं आपको बताते चले कि अड़तीस जिलों की जनता आज अपने मत का इस्तेमाल करती हुई नजर आएगी। तो ये चुनाव बेहद ही दिलचस्प हो जाता है। आपको बताते चले कि इस चुनाव में कई प्रत्याशियों की साख भी दाव पर लगी हुई है। तो अलीगढ़, यहाँ भी जनता आज अपने मत का इस्तेमाल करती हुई नजर आएगी। अलीगढ़ में ताले और तांबे का जखीरा माना जाता है, तो आज यहाँ की भी जनता अपने मत का इस्तेमाल करेगी, अपने मताधिकार का इस्तेमाल करेगी। तो अलीगढ़ में उन्नीस सौ पंचानबे से लेकर अब तक मेयर पद के लिए पांच बार चुनाव हुए हैं, जिनमें से चार बार यहां पर बीजेपी अपना झंडा लहराने में कायम रही है। लेकिन दो हज़ार सत्रह में बीजेपी के विजय रथ को रोकने में बसपा कहीं ना कहीं कामयाब हुई थी। तो दो हज़ार सत्रह में अगर अलीगढ़ के आंकड़ों पर हम एक नजर डालें तो लगातार चार बार यहां से भाजपा के प्रत्याशी ने जीत दर्ज की थी, लेकिन साल दो हज़ार सत्रह में बसपा के प्रत्याशी ने यहां पर विजय रथ रोका था। यानी कि अलीगढ़ की वो सीट है जहां पर बसपा के प्रत्याशी ने अपनी जीत दर्ज की थी। तो ये चुनाव बेहद दिलचस्प हो जाता है क्योंकि भाजपा ने तमाम समीकरणों को ध्यान में रखते हुए अपने अपने प्रत्याशी को चुनावी मैदान में उतारा है। तो आज दूसरे चरण के लिए जनता लगातार सुबह सात बजे से ही अपने मत का इस्तेमाल कर रही है, घरों से बाहर निकल रही है। तो कब voting होगी, कब नतीजे आएंगे, इस दौरान किन किन मंडलों में चुनाव होने हैं, ग्राफिक्स के जरिए प्राइम टीवी आपको पूरा निकाय चुनाव का हर एक ताना बाना बताता हुआ दिखाई दे रहा है कि इस दौरान बस्ती मंडल से लेकर अलीगढ़ मंडल और तमाम कई ऐसे मंडल है जहां की जनता आज अपने मत का इस्तेमाल करेगी। तो वही कानपुर से हमारे सहयोगी उपेंद्र अस्थाना हमारे साथ जुड़े हैं। उपेंद्र, लगातार सात बजे से ही जनता अपने मत का इस्तेमाल करती हुई नजर आ रही है, किस तरीके की व्यवस्थाएं जो मतदान केंद्र उस पर देखने को मिली?
पूरी तरीके से कानपुर जो है मतदान को लेकर के आज सुबह से मतदान चालू जारी है और लोग मतदान को लेकर काफी उत्सुक है। देखा है तो नई एक उमंग टाइप की है कि हो सकता है कि आप कानपुर को एक नया मेयर चुनने के लिए बढ़ता चला जा रहा है, क्योंकि जिस तरीके से voting आपको दिखाते चले कि जिस तरीके से भीड़ लग रही है यहाँ पे, उस तरीके से देखा है तो मतदान जो है वो इसका मतलब यह है कि अपने अपडेट पे आता रहेगा पूरी तरीके से, क्योंकि कहीं ना कहीं देखा है तो जो युवा पीढ़ी है वो लगातार जो मतदान को लेकर पूरी तरीके से सक्रिय है और लगातार सुरक्षा व्यवस्था की अगर बात की जाए तो पूरी तरीके से सुरक्षा व्यवस्था के चाक चौबंद उपलब्ध है। और आप पता चले कि जिस इस टाइम जो है कि वार्ड जो बयासी कानपुर नगर निगम चुनाव में खड़े हुए हैं और कहीं ना कहीं देखा जाए तो ये कानपुर जो है भाजपा का गढ़ माना जाता पहले से लगातार, क्योंकि अब की कहीं ना कहीं देखा तो समाजवादी पार्टी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव है उन्होंने जिस तरीके से रोड शो किया है तो कहीं ना कहीं लग रहा है कि भाजपा की जो गढ़ में कहीं ना कहीं सपा सेंध लगाएगी इस बार।
ठीक है उपेंद्र, अगर कानपुर के हम दो हज़ार सत्रह के आंकड़ों पर नजर डालें तो प्रमिला पांडे यहाँ पे मेयर बनी थी, तो क्या लगता है कि जनता उनके काम से कितनी संतुष्ट नजर आई है?
जी देखा जाए तो अगर बात अगर महापौर प्रमिला पांडे की बात की जाए, पिछली सरकार की बात की जाए तो कहीं कभी ना कभी इतिहास रहा है कानपुर में कि जो बीजेपी कैंडिडेट है उसको रिपीट नहीं किया जाता है। उसको लेकर कहीं ना कहीं खासा जो है भाजपा कार्यकर्ताओं में जो प्रमिला पांडे की टिकट दोबारा होने को लेकर कहीं कहीं ना कहीं नाराज थे। और पर वही कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी के जो आर नगर से विधायक है उनके जो पत्नी है वंदना वाजपेयी, उनको समाजवादी पार्टी ने टिकट दिया है। पर कहीं ना कहीं देखा जाए तो ब्राह्मण जो बाहुल क्षेत्र कानपुर माना जाता है, पर कहीं ना कहीं पूरी तरीके से जो ब्राह्मण जो है एक तरफा समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी वंदना वाजपेयी की तरफ पूरी आकर्षित है।
बिल्कुल उपेंद्र, गंगा किनारे बसे इस शहर में कहीं ना कहीं उद्योग नगरी है, ये एक बड़ी उद्योग नगरी मानी जाती है यूपी की, और आज यहाँ पर शहर की सरकार को चुनने का लोगों को मौका मिला है, तो मतदान केंद्र के बाहर आप कैसी तस्वीरें देख रहे हैं?
जी अगर देखा तो अभी मतदान सात बजे चालू हुआ, लगभग लोगों का आना जाना लगातार लगातार जारी है। अभी अभी उस तरीके से उत्साह नजर नहीं आ रहा है। कहीं ना कहीं देखा है तो लोग अभी अपने घर से उठे हैं, पर कम अगर बात की जाए पुरुषों की अपेक्षा महिलाओं जो है उनके काफी जोश नजर आ रहा है सामने, क्योंकि महिलाएं जो है लगातार मतदान केंद्रों पर लगातार भीड़ लगी, उनको मतदान करना है, फिर फिर जलपान करना है, उनका साफ कहना है। और बात कही अगर जिला प्रशासन की तो लगातार जिला प्रशासन ने हर प्रमुख चौराहे पर अपील की कि पहले वोट पहले जल पहले वोट दे फिर जलपान करे। उसको लेकर कहीं ना कहीं हर तरीके से नागरिक को जो है जागरूक करने के लिए कि मतदान पहले करें, मतदान पहले करें।
बिल्कुल उपेंद्र, अभी आपने जिक्र किया कि अखिलेश यादव ने जिस तरीके से प्रत्याशियों के समर्थन में जनसंपर्क किया, तो उसका असर कितना देखने को मिल सकता है जब नतीजे आएंगे तो?
या बता दें कि अगर देखा जाए तो पिछले अट्ठाईस सालों से भाजपा का राज्य कानपुर में रहा है और यहाँ पर जो मेयर है वो लगातार भाजपा ही रहा है, चाहे सरकार सूबे की को, कोई भी बनी हो, पर कहीं मेयर की बात की जाए तो जो है बीजेपी का मेयर हमेशा रहा है। पर इस बार जो है जो मेयर जो है उस पर कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी जो है भाजपा में सेंध लगाती हुई साफ नजर आ रही है, क्योंकि जिस तरीके से अखिलेश यादव, फिर डिम्पल यादव, फिर उसका शिवपाल सिंह यादव लगातार कानपुर में रोड शो जनसभा जनसभा आयोजित कर रहे थे, उस तरीके से जो जन सैलाब उनके साथ जो एकत्र हुआ उसको लेकर कहीं ना कहीं लगा लगा रहा है कि अब की बार जो है कानपुर की जो जनता है वो महापौर चेंज करने के मूड में है।
बिल्कुल उपेंद्र, जिस तरीके से बीते दिनों एक अग्निकांड हुआ कानपुर में और उसके बाद से बड़ी उद्योग नगरी है कानपुर, तो उस उद्योग नगरी के मुद्दे क्या क्या है जिसको ध्यान में रखते हुए जनता मतदान केंद्र पहुंच रही है?
यहाँ पे अगर बात की जाए तो कानपुर को जो है मानचेस्टर कहा जाता है India का, वही क्योंकि इंडस्ट्रियल एरिया है पूरी तरीके से। पर साफ किया कानपुर को स्मार्ट सिटी का दर्जा मिल रहा है, पर अभी देखा जाए कहीं ना कहीं उस तरीके से अभी स्मार्टनेस अभी कानपुर में नहीं आई है, क्योंकि आम जनमानस का साफ कहना है कि मुझे किसी तरीके से जो है साफ सफाई जो हो, चाहे जो चाहे विधवा पेंशन हो, चाहे वृद्धा पेंशन हो, उस पेंशन का जो लाभ सरकारी सुविधाएं जो है वो अभी मूलभूत जो है आम जनमानस को नहीं मिल पा रही है। उसको लेकर के अब की बार जो आदमी जो है वो वोट जो है उसी मूलभूत समस्याओं को लेकर के इस बार वोट डालेगा।
बिल्कुल उपेंद्र, लगातार आप जनता के बीच में रहे हैं और आप नगर संग्राम के खास कार्यक्रम में भी लगातार एक्टिव रहे हैं, तो क्या लगता है कि जो जनता है उसका पसंद कौन सा प्रत्याशी बन रहा है?
जी अगर देखा जाए तो कानपुर की बात की जाए तो कानपुर में प्रमिला पांडे जो भाजपा की महापौर प्रत्याशी हैं, उसका समाजवादी पार्टी जो वंदना वाजपेयी वो भी एक ब्राह्मण चेहरा, कांग्रेस जो प्रत्याशी है वो भी आसमी अवस्थी वो भी एक ब्राह्मण चेहरा है। पर कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो इस चीज को लेकर के ऐसा ना हो कि कांग्रेस और भाजपा की लड़ाई में कहीं सपा बाजी मान लिया कि ये लोगों का साफ आम जनमानस के सबका साफ कहना है।
बिल्कुल उपेंद्र, कहीं ना कहीं ये कहा जाता है कि कानपुर एक मुस्लिम बाहुल इलाकों में से एक माना जाता है, जहां पर मुस्लिम तादाद थोड़ी ज्यादा है। तो अतीक अशरफ हत्याकांड का गवाह पूरा देश बना था, तो क्या लगता है कि आज उसका असर जो है वो देखने को मिलेगा मतदान पे या नतीजों पे?
जी बिल्कुल, आप बता दें, साफ बताता हूँ चलो, क्योंकि कानपुर में जो पिछले साल जफर हाशमी कांड, कानपुर हिंसा कांड हुआ था, जो कि उसके बाद अगर देखा जाए तो इरफान सोलंकी जो कांड हुआ था उसको जेल में भेजा गया है।
बिल्कुल हम्म
उसके बाद अगर देखा जाए जो अफ्ता जो आ, क्या कहते हैं जो कांड जो हुआ था उसको लेकर पूरी तरीके से जो है जो है मुस्लिम जो है काफी कहीं ना कहीं देखा जाए तो काफी नाराज नजर आ रहा है। पर अब की बार मुस्लिम बाहुल क्षेत्र से वोटों की संख्या अगर देखी जाए तो हिंदू की जो वोट पोलिंग बूथ है उनकी अपेक्षा जो है मुस्लिम बाहुल क्षेत्रों में वोट ज्यादा पड़ेंगे इस बार।
ठीक है उपेंद्र, आप लगातार एक्टिव रहे हैं, लगातार आप प्रत्याशियों से भी मुलाकात करते हैं, जनता के बीच पहुंच रहे हैं, तो क्या लगता है कि, कि किन दो पार्टियों के बीच में कंपटीशन ज्यादा टफ है?
जी अगर बात की जाए कंपटीशन की तो कानपुर में जो दस विधानसभा है जिसमें सात विधानसभा भाजपा का राज्य और तीन विधानसभा में सपा की पकड़ है। पर बात अगर आपकी वर्तमान नगर निगम निकाय चुनाव की बात की जाए तो वही कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो समाजवादी पार्टी जो है भाजपा से बिल्कुल पूरी तरीके से टक्कर देती नजर आ रही है महापौर पद के लिए।
बिल्कुल, धन्यवाद उपेंद्र हमारे साथ जुड़ते हुए दर्शकों तक तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए। तो आपको बताते चले कि निकाय चुनाव के दूसरे चरण का सियासी संग्राम लगातार जारी है, क्योंकि जनता लगातार सुबह सात बजे से अपने मत का इस्तेमाल करती हुई नजर आ रही है और prime tv पल पल की अपडेट आप तक पहुंचा रहा है और हमारे सहयोगी लगातार ग्राउंड जीरो पर मौजूद है। तो वही औरैया से जाहिद अख्तर सीधे हमारे साथ जुड़े हैं। जाहिद, सुबह सात बजे से ही मतदान जारी है, मतदान केंद्र के बाहर की तस्वीरें आप कैसे देख रहे हैं?
मुस्कान बता देखने को मिलता है। कोई महिलाएं वगैरह भी आ रही व्यवस्था नहीं, व्हील चेयर पर।
जो रास्ता नहीं, व्हील चेयर पर भी बैठकर आ रहे हैं। अगर प्रशासन की बात की जाए तो औरैया में पुलिस प्रशासन की चप्पे चप्पे पर नजर है, वहीं पैरामिलिट्री फोर्स भी लगाया गया है और लोग अपने मत के लिए पूरी तरीके से आ रहे हैं। काफी लोगों में जोश देखने को मिल रहा है।
ठीक है जाहिद, आप लगातार लोगों के बीच पहुंच रहे थे, प्रत्याशियों से बात कर रहे थे, तो क्या लगता है कि यहाँ सियासी मुकाबला किन दो पार्टियों के बीच में सबसे ज्यादा है?
मैं नमस्कार आपको बता दूं, अभी जो त्रिकोणी मामला है यहाँ पर बड़ा उलझा हुआ मामला है। यहाँ से भारतीय जनता पार्टी जैसे राजकुमार दुबे जी है और समाजवादी पार्टी का गुप्ता जी है और निर्दलीय की बात करी जाए तो लालजी शुक्ला जी है। तो यहाँ त्रिकोणी मामला फंसा हुआ तो कुछ कहने को नहीं आती कि और जनता का देखते क्या मूड है मत के बाद ही पता चले।
बिल्कुल जाहिद, कानपुर मंडल में औरैया आता है और आपने बताया कि पुलिस वहां पे मुस्तैदी से काम कर रही है, लेकिन मतदान केंद्र के बाहर क्या जो दिव्यांग है उनके लिए कोई व्यवस्थाएं आपको नजर आ रही है? क्योंकि ये वादा किया गया था कि जो दिव्यांग लोग अपने मताधिकार का इस्तेमाल करने आएंगे उनके लिए व्हील चेयर्स मौजूद रहेंगी, तो क्या वाकई में ऐसी कोई व्यवस्थाएं देखने को मिल रही है आपको?
हाँ मुस्कान, मैं आपको बताता हूँ, वो मतदान मतदान केंद्र के बाद वहाँ व्हील चेयर की व्यवस्था की गई है, वहीं सेल्फी पॉइंट भी जिलाधिकारी द्वारा बनाया गया है। तो यहाँ बात की जाए तो पूरी तरीके से पूरी व्यवस्था की गई है, किसी किस्म से किसी को आने जाने में दिक्कत ना हो, तो बराबर इसमें प्रशासन बराबर निगरानी कर रहा है।
ठीक है जाहिद, जो लोग हैं वो कितने एक्टिव नजर आ रहे हैं अपने शहर की सरकार को बनाने में?
लोगों की अगर बात की जाए तो काफी लोगों में एक्टिव नजर आ रहे हैं, बराबर लोगों सुबह से ही मत के लिए जा रहे हैं और एक अच्छा प्रत्याशी चुनना चाहते हैं। इस तरीके से prime tv के लोगों से बात भी की है, उन्होंने बताया कि हम ऐसा प्रत्याशी चाहते हैं जिससे कि नगर का विकास हो, जो हम लोगों की समस्या है उनको दूर किया जा सके।
बिल्कुल जाहिद, हमारी एक टीम ने नगर संग्राम का खास कार्यक्रम भी शुरू किया था जिसके लिए आप लगातार लोगों के बीच भी पहुंच रहे थे, तो औरैया क्षेत्र का मुद्दा क्या है जिसको ध्यान में रखते हुए आज जनता अपने मत का इस्तेमाल करने पहुंच रही है सुबह सात बजे?
जैसा कि मुस्कान आपको बता दूं, औरैया शहर का मुद्दा यही रहा कि नगर की जो सड़कें खराब, जल भराव की समस्या है, समय से जो रोड नहीं बने हुए हैं, उसके अलावा जो आउट साइड की बात कही है वहां पर भी सड़कें नहीं पहुंच पाई, यही मुद्दे को लेकर और ये जनता की वोट कर रही है।
अच्छा जाहिद, अक्सर हमने देखा है कि अभी हमने लगातार अपने सहयोगियों से बात की तो कहीं ना कहीं बाकी तमाम क्षेत्र में जो छुट्टा जानवर है उनका भी आतंक देखने को मिल रहा है, तो क्या औरैया क्षेत्र में भी कोई ऐसी समस्या है जिससे जनता बहुत परेशान हो?
नहीं, ऐसा तो कोई समस्या नहीं है, यहाँ पर तो सारी चीजें ठीक रही। पूर्व में भी चेयरमैन रहे, उन्होंने बराबर काम कराए है। कुछ साइडें जो अधूरी रह गई है उनको लेकर उन्होंने कहा कि अगली बार फर्जी आएंगे तो कराएंगे, तो ऐसा भी कुछ दिक्कत नहीं है और यहाँ पर काफी दिलचस्प चुनाव है।
जाहिद, औरैया में महिलाएं और जो युवा हैं वो किन मुद्दों पर मतदान केंद्र पहुंच रहे हैं?
जी मैं आपको बता दूं कि महिलाएं और युवाओं की अगर बात की जाए तो सुबह से उनसे उनमें भी काफी जोश देखने को मिल रहा है और उनके जो मुद्दे हैं वो सिर्फ विकास को लेकर ही मुद्दे हैं कि उनका कहना है कि जो सड़कें, जो आवारा जानवर है और जो सड़कें टूटी फूटी पड़ी हुई है उनको दुरुस्त कराया जाए।
बिल्कुल, धन्यवाद जाहिद हमारे साथ जुड़ते हुए दर्शकों तक तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए। तो आपने देखा कि लगातार सुबह सात बजे से ही हमारी जो टीम है वो ग्राउंड जीरो पर मौजूद है। पल पल की अपडेट prime TV के माध्यम से हम लगातार आप तक पहुंचा रहे हैं, क्योंकि आज शहर की सरकार को बनाने का ये अहम और बड़ा मौका है। यही वजह है कि हम लगातार जनता से ये भी अपील कर रहे हैं कि जो जनता है वो अपने घरों से बाहर निकले, अपने मत का इस्तेमाल करे और अपने क्षेत्र के विकास में एक अहम योगदान दे। तो सुबह सात बजे से ही दूसरे चरण का जो मतदान है वो लगातार जारी है और prime TV ग्राफिक्स के जरिए आपको ये भी बताने का प्रयास कर रहा है कि कब, कहां और कितने मंडलों में आज जनता अपने मत का इस्तेमाल करेगी। तो दूसरे चरण का सियासी संग्राम लगातार जारी है। तो वहीं हमारी टीम भी लगातार पल पल की अपडेट आप तक पहुंचा रही है। तो वहीं अंबेडकर नगर से हमारे सहयोगी राहुल हमारे साथ जुड़े हैं। राहुल, सुबह सात बजे से जनता अपने मत का इस्तेमाल कर रही है, मतदान स्थल पर पहुंच रही है, व्यवस्थाएं कितनी दुरुस्त नजर आ रही हैं आपको?
जय मुस्कान जी। तो पहले तो मैं आपको बता दूं, कैमरा पर्सन से कहना चाहेंगे वो हमारे पीछे का चारों तरफ का वो नजारा दिखाएं। हालांकि सुबह सात बजे से ही आखिर किस तरीके से पूरा एकदम उत्सुकता नजर आ रही है मतदाताओं में, चारों तरफ का नजारा दिखाएं। और कैमरा पर्सन से कहना चाहेंगे वो चाक चौबंद का भी व्यवस्था दिखाएं, आखिर किस तरीके से सुरक्षा व्यवस्था के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। और ये आपको बता दें पूरे जनपद अंबेडकर नगर में तीन लाख चार हजार सात सौ सैंतीस मतदाता है। इस समय हम नगर पंचायत इल्तिफातगंज के इल्तिफातगंज में मौजूद है। यहाँ सुबह सात बजे से ही मतदाताओं में उत्सुकता नजर आ रहा है मुस्कान जी। और यहाँ की अगर मतदाताओं की इल्तिफातगंज की अगर मतदाताओं की बात करें तो उन्नीस हजार चार सौ साठ मतदाता यहाँ टोटल पर टोटल है। और जैसे कि prime TV ने यहाँ के समस्याओं को लेकर प्रमुखता से खबर चलाया था, यहाँ पर पेयजल की संकट, जल निकासी की समस्या थी, सबसे दो पहलुओं पर सबसे ज्यादा समस्या थी, जिसको खबर चलाने के बाद यहाँ के जो अधिशासी अधिकारी है वो हरकत में आए थे।
हम्म हम्म
कहीं न कहीं जनता का विकास का यहाँ मुद्दा है और ऐसे में पूरे जनपद अंबेडकर नगर में तीन पालिका है, चार पंचायत है और जो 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 तीन लाख चार हजार सात सौ सैंतीस मतदाता है, आज ये तय करेंगे अध्यक्ष और सभासद उम्मीदवारों को कि किसका भाग्य चमकेगा, किसकी किसका किसका अध्यक्ष अध्यक्ष के सर पर ताज ताज सजेगा।
ठीक है,
जी मुस्कान जी।
बिल्कुल राहुल, अगर अंबेडकर नगर की बात करें तो कहीं ना कहीं ये बसपा का गढ़ माना जाता है और ऐसे में आज जनता के पास शहर की सरकार को बनाने का, अपने क्षेत्र में विकास का काम करवाने का एक बेहद ही बड़ा मौका है। तो यहाँ पे जो कंपटीशन है वो किन दो पार्टियों के बीच में सबसे ज्यादा है?
जैसे कि आपने मुस्कान जी सही कहा, ये अंबेडकर नगर बहुजन समाज पार्टी का अभी, अभी तक गढ़ माना ही गया है, लेकिन विधानसभा चुनाव में, पिछले विधानसभा चुनाव में कुछ जो पुराने चेहरे थे वो सपा में शामिल हो गए गठबंधन होने के बाद।
हम्म
हालांकि सपा के यहाँ पर पांचों विधायक हैं मौजूदा हालत में, अगर देखा जाए पुराना ऐतिहासिक रिकॉर्ड। लेकिन इस बार की अगर लड़ाई देखा जाए तो सीधे सीधे सपा और बसपा और कुछ निर्दलीय प्रत्याशी भी हैं जो अपने व्यक्तिगत व्यवहार के आधार पर और समाज सेवी भी कुछ ऐसे हैं जो विकास के मुद्दे के दावे वादे कर रहे हैं। तो ऐसे में मुस्कान जी ये कहा जा सकता है कि सपा और बसपा दो ही सॉरी सपा और भाजपा दो ही ऐसी पार्टियां हैं मुस्कान जी जिनमें लड़ाई है। जिस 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 सिंबल से अध्यक्ष पद के उम्मीदवार हो चाहे सभासद हो, दोनों में ही लड़ाई देखी जा रही है। कुछ ऐसे निर्दलीय प्रत्याशी भी हैं जो अपने दावे वादे और कार्य की वजह से जाने जा रहे हैं। हालांकि हम इल्फातगंज में खड़े हैं, यहाँ की अगर बात करें तो समा परवीन है और रेणु देवी है जिनसे सीधी टक्कर है। रेणु देवी जो कि भाजपा से है और समा परवीन जो कि सपा से है।
ठीक है राहुल, अभी आपने जिक्र किया कि जो सपा है उसने मुस्लिम कैंडिडेट को चुनावी मैदान में उतारा है, तो जिस तरीके से तमाम समीकरणों को ध्यान में रखते हुए मुस्लिम कैंडिडेट को चुनावी मैदान दिया गया है, तो क्या लगता है कि ये जो मुस्लिम कैंडिडेट का ताना बाना बुनकर पार्टियों ने प्रत्याशियों की घोषणा की है, इसका असर देखने को मिल सकता है?
पिछली बार समा परवीन के पति, जी बिल्कुल, क्योंकि असर देख देखने को मिल सकता है। अगर यहाँ की अगर मौजूदा हम जहाँ इल्फातगंज के नगर पंचायत में खड़े हैं तो यहाँ पर वोटरों की अगर तादाद की बात की जाए, मुस्लिम समुदाय की सबसे ज्यादा अधिक मतदाता संख्या है।
मंगा
तो ऐसे में विस्तारीकरण भी हुआ है, हालांकि उन्नीस बीस का फर्क है, ज्यादा नहीं है। वो हिंदू समाज का भी यहाँ पर वोट हुआ, वोट बढ़ा है क्योंकि विस्तारीकरण हुआ हाल ही में। तो ऐसे में अगर बात की जाए पूरे जिले जनपद की, सातों सातों नगर पंचायत हो चाहे पालिका हो, तो सीधे सीधे कहीं न कहीं अगर जो तस्वीर बदलेगी इस बार, क्योंकि युवा जाग चुका है, सब लोग विकास चाह रहे हैं।
ठीक है, बिल्कुल।
पांच साल के बाद ये मुस्कान जी अवसर आता है, एक बार अपने मत अधिकार का प्रयोग करेंगे। हम अपने कैमरा पर्सन से कहें चाहेंगे कुछ मतदाताओं के पास भी आए, हम उनका भी रुझान जान लेते हैं, आखिर किन मुद्दों को लेकर वह यहाँ सुबह से सात बजे से लाइन में खड़े हैं, अपने मत का प्रयोग कर रहे हैं, अपने मत का प्रयोग कर रहे हैं। जी आपका क्या नाम है, किन मुद्दों को लेकर आप वोट करना चाह रही हैं, क्या मुद्दा है? विकास, बेरोजगार, क्या मुद्दा है? बेरोजगार।
क्या आवास आपको मिला, शौचालय मिला? नहीं मिला। क्या नाम है आपका?
हम लेटरिन दिला देंगे।
तो ये देखिए, कुछ लोगों को शौचालय की आवास की दिक्कत है, पानी की किल्लत है। जैसे हमने पहले ही बताया मुस्कान जी की प्राइम टीवी ने प्रमुखता से इस खबर को दिखाया था। हालांकि युवा और जो जो भी है मतदाता है वो इस बात को तय कर चुके हैं कि इस बार तस्वीर जो है वो बदली बदली सी नजर आई। हालांकि ये जल्दबाजी होगा कुछ कह देना, तेरह तारीख को नतीजा सामने ही आएगा। मुस्कान जी जी
बिल्कुल राहुल, जिस तरीके से आप लगातार मतदाताओं से बात कर रहे हैं, उनका ये कहना है कि उन्हें कहीं ना कहीं योजनाओं का लाभ नहीं मिल रहा है, तो वो कौन कौन सी ऐसी योजनाएं आपको अपने क्षेत्र में दिखी जिसके लिए लोग अभी भी परेशान है कि उनको योजनाएं नहीं मिल रही हैं?
जैसे मुस्कान जी अभी आपने सुना कि हमने पूछा मतदाताओं से, इन्होंने कहा शौचालय आवास को लेकर, क्योंकि इसमें सबसे ज्यादा धांधली होती है, करप्शन की, क्योंकि भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ चुका चढ़ जाता है कहीं ना कहीं। धरातल पर जो है वो जन कल्याणकारी योजनाएं नहीं पहुंच पाती है। यही वजह है कि जनता जनार्दन, जो सरकार की मंसूबा है, जनता जनार्दन को जन कल्याणकारी योजनाएं मिले, लेकिन अधिकारियों को भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ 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 जाता है। तो कहीं प्रधान हो, चाहे ग्रामीण स्तर हो, चाहे पालिका हो, चाहे पंचायत हो, मैं तीनों की बात करता हूँ, अध्यक्ष हो, वो तय करता है किसको देना है किसको नहीं देना है, वो वहां पर बंदर बाट का होता है।
बिल्कुल। हम्म
तो ऐसे में शिक्षा, स्वास्थ्य, बेरोजगारी और जन कल्याणकारी योजनाएं जितने भी सरकार की द्वारा चलाई जा रही है वो कहीं ना कहीं धरातल पर नहीं दिख रही है। यही वजह है कि सुबह सात बजे से लेकर अब तक लाइनों की कतार आप देख रहे होंगे मुस्कान जी, इस बार तस्वीर और सूरत दोनों बदलेगी।
बिल्कुल, यानी कि जो जनता है वो समझ चुकी है कि उनके पास यही मौका है कि वो अपने क्षेत्र के साथ ही अपने शहर का भी विकास कर सके। धन्यवाद राहुल, हमारे साथ जुड़ते हुए दर्शकों तक तमाम तस्वीरें पहुंचाने के लिए और तमाम जानकारी साझा करने के लिए। तो आपने देखा कि लगातार जो हमारी टीम है वो मतदान केंद्र के बाहर मौजूद है, यानी कि ग्राउंड जीरो पर मौजूद है और सुबह सात बजे से ही हमारी टीम पल पल की अपडेट आप तक पहुंचा रही है। तमाम जनपदों के जो सहयोगी है वो भी हमारे साथ जुड़े और उन्होंने वहां की समस्याओं को बताया, वहां के मुद्दों को बताया कि वो कौन कौन से मुद्दे हैं जिसको जनता अपने ध्यान में रखते हुए मतदान केंद्र पर पहुंच रही है। तो वहीं सुल्तानपुर से भी आशुतोष हमारे साथ जुड़े हैं। आशुतोष, सुबह सात बजे से मतदान जारी है और मतदान केंद्र के बाहर जो लोग हैं, जो जनता है, उनकी लंबी कतारें देखने को मिली है। तो वो कौन कौन से मुद्दे हैं आपके क्षेत्र के जिसको जनता ध्यान में रखते हुए मतदान केंद्र की तरफ बढ़ रही है?
जी बिल्कुल, आपको बता दें सुल्तानपुर में अगर काम विकास कार्य के मुद्दों को लेकर आप बात करती हैं, वो मुद्दे जो है जनता जो है अब तय करेगी। जो काम विकास कार्य मुद्दा है वो बहुत खास अहम, अहम माना जाता है। उसी मुद्दे को लेकर यहाँ पे जनता अपनी जो है मतदान कर रही है। उसी को मुद्दे को लेकर जो है जनता यहाँ पे आगे बढ़ेगी और जनता का सीधा साफ ये कहना है, जो भी यहाँ पे कार्य काम कार्य को लेकर अच्छा किया होगा उसी को ही हम अपना जो है चुनेंगे, उसी को जो है जीत हासिल कराएंगे। ये जनता का कहना हो रहा है।
बिल्कुल, आप इस वक्त जैसा कि मैं तस्वीरों में देख सकती हूँ आप मतदान केंद्र के बाहर मौजूद है, तो मतदान केंद्र में लोग जो है वो कितनी संख्या में पहुंच रहे हैं, क्या लोगों की भीड़ देखने को मिल रही है आपको?
जी बिल्कुल, आपका कहना सही है। जिस तरह जो है सुबह के लगभग सात बज चुके थे, सात बजे के बाद से ही लोग अपने घरों से नाश्ता पानी करने के बाद वो सीधे जैसे मतदान केंद्रों पे जा रहे हैं, वहां पे अपना मत का प्रयोग कर रहे हैं। लेकिन आपको इसके साथ और भी आपको बात बता दें, जैसे एक होता नहीं है पोलियो ड्राप का, जैसे होता नहीं है स्कूल चलो अभियान या पोलियो ड्राप का जो अभियान होता है, उस टाइप से जो है ये भी जो है एक आपका जो है एक अभियान ये भी है, आपका भी एक कर्तव्य है। आप अपने घर से जागरूक होकर निकलिए और मतदान का प्रयोग करिए और अच्छे ढंग से उसका जो है पालन करके आप विजयी घोषित कराइए, वो आपके शहर का काम विकास हो सके कुछ।
बिल्कुल आशुतोष, अगर हम सुल्तानपुर की बात करें तो ये कहीं ना कहीं एक मुस्लिम बहुल इलाका माना जाता है और ये माना जाता है कि इस क्षेत्र में जो मुस्लिम वोटर्स है वो निर्णायक भूमिका निभाते हैं। तो यहाँ का जो कंपटीशन है वो किन दो पार्टियों के बीच ज्यादा देखने को मिल रहा है? ये जो टक्कर है वो किन प्रत्याशियों के बीच है?
जी बिल्कुल आपको बता
जी
जी बिल्कुल आपको बता रहे हैं, जिस तरह यहाँ का माहौल बना हुआ था अभी तक जो है भाजपा और सपा की टक्कर की लहर सुनने चलती हुई चली आ रही थी, लेकिन आखिरी दम पे ही सात तारीख आठ तारीख के बाद से जो रुझान मिल रहा था, कांग्रेस का जो रुझान आया था वो भी फाइट में जबरदस्त देखने को मिल रहा है, चर्चे के विषय बन गया है। और इसमें अगर टक्कर की बात पूरी पूरी सही सलामत अगर अच्छे ढंग से देखते हैं फिर भाजपा और सपा की जो है टक्कर की लहर देखने को मिल रही है सब। और
बिल्कुल आशुतोष, तो अभी आपने जिक्र किया कि कहीं ना कहीं दो पार्टियों के बीच कांटे की टक्कर देखने को मिल रही है, लेकिन जो महिला और जो युवा वोटर्स हैं उनके क्या क्या मुद्दे हैं जिसको लेकर वो अपना मत का इस्तेमाल करेंगे आज?
जी बिल्कुल आपको बता रहे हैं, यहाँ की जनता जो मत का प्रयोग कर रहे हैं उनका खास मुद्दा यह है, नाली, सड़क, खड़ंजा, बिजली, ये सब खास सही सलामत यहाँ पे हमारे धरातल पे मिलता रहे, उसी को मुद्दे को लेकर हम यहाँ पे मत आज कर रहे हैं, उसी को जो है प्रयोग किया जा रहा है।
बिल्कुल आशुतोष, जब पहले चरण का चुनाव हुआ तो हमने देखा कि जो कई वोटर्स ऐसे हैं जिनका नाम ही voting लिस्ट से गायब था, उनमें गुस्सा भी देखने को मिला। तो क्या सुल्तानपुर से अभी तक कोई ऐसी खबर सामने आई है कि जो मतदाता है उनका नाम गायब है लिस्ट से?
जी बिल्कुल आपका कहना सही है, अभी ऐसी कोई जानकारी और सूचना तो नहीं आई है, लेकिन फिलहाल जो है जो <clears throat> जो भी यहाँ मतदान करने आ रहे हैं वो अपना जो है वोटर लिस्ट के माध्यम से जो है मिलाप करके जो है वो अपना जाकर मत का प्रयोग कर रहे हैं।
ठीक है आशुतोष, आप इस वक्त मतदान केंद्र के बाहर मौजूद है, मतदान केंद्र के बाहर किस तरीके से इंतजाम किए गए हैं, स्पेशली दिव्यांगों के लिए क्या कुछ इंतजाम प्रशासन द्वारा किए गए हैं?
जी बिल्कुल, आपको बता दें प्रशासन द्वारा जो है पूरी व्यवस्था की गई है और गर्मी के कारण को देखते हुए जो है जल पियाव की भी व्यवस्था कर दी है, किसी को जो है कोई समस्या भी ना हो और शांतिपूर्वक से वो अपना मत का प्रयोग भी कर रहे हैं। प्रशासन की तरफ से पूरी जो है टाइट व्यवस्था देखने को मिल रही है। वो जनता से भी अपील कर रहे हैं, आप लोग अपना जो है मत का प्रयोग करने के बाद सीधे बूथ के बाहर नजर ही आइएगा, अंदर भीड़ को इकट्ठा मत एकत्रित करिएगा।
बिल्कुल आशुतोष, जाहिर सी बात है कि आज निकाय चुनाव है सुल्तानपुर में, तो जो संवेदनशील इलाके हैं वहां की भी सख्त निगरानी रखी जा रही होगी। तो जो संवेदनशील बूथ है या संवेदनशील इलाके हैं वहां किस तरीके की तैयारी प्रशासन ने की है?
जी बिल्कुल, आपका कहना सही है। जहाँ का जो है इस तरह की जो है इलाके जो देखे आगे जा रहे हैं वहाँ पे जो है तमाम तरह की फोर्स बढ़ा के रखी गई है।
हम्म
ऑलरेडी चप्पे चप्पे पे नजर भी बैठा दी गई है। जिला अधिकारी हो गए या कप्तान हो गए या सी डी ओ हो गए, कोई भी यहाँ पे हो अधिकारी के बीच वो जो है बराबर क्षेत्र में रनिंग कर रहा है और जायजा ले रहा है हर जगह पे जाके। और सी सी कैमरे का सी सी कैमरे का एक कंट्रोल रूम भी बनाया है, वहाँ का भी बैठ के वो निगरानी कर रहे हैं।
बिल्कुल, धन्यवाद आशुतोष हमारे साथ जुड़ते हुए दर्शकों तक तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए। तो आज दूसरे चरण का शहर का संग्राम जारी है, यानी कि आज जनता शहर की सरकार को चुनेगी। ये बहुत अहम दिन है क्योंकि आज अड़तीस जिले की जनता अपने मत का इस्तेमाल करेगी। तो लगातार प्राइम टीवी भी सभी से यही अपील कर रहा है कि यह आपके पास अच्छा मौका है, बड़ा मौका है कि आप अपने क्षेत्र के विकास में अपना योगदान दे सकते हैं। महज अपने एक मत से आपका एक वोट आपके शहर को विकास दिलाएगा, आपके शहर के विकास को एक नई रफ्तार आपका वोट देगा। यही वजह है कि प्राइम टीवी भी लगातार लोगों से यही अपील कर रहा है कि पहले मतदान करें फिर जलपान करें। तो सुबह सात बजे से जनता अपने मत का इस्तेमाल करती हुई नजर आ रही है। तो वही कब voting होगी, नतीजे कब आएंगे और किन किन मंडलों की जनता अपने मत का इस्तेमाल करेगी, प्राइम टीवी ये आपको बताने का प्रयास कर रहा है। हर एक पल पल की अपडेट प्राइम टीवी आप तक पहुंचा रहा है। और वही दूसरे चरण का जो संग्राम है वो लगातार जारी है क्योंकि दूसरे चरण की जनता अपने मत का इस्तेमाल कर रही है और दूसरे चरण का चुनाव हर एक पार्टियों के लिए काफी अहम हो जाता है। यही वजह है कि तमाम पार्टियों के दिग्गज नेता भी दूसरे चरण के कई ऐसे जिले हैं जहां पर जनसंपर्क करते हुए नजर आए, विशाल रैली को संबोधित करते हुए नजर आए। तो जहां एक तरफ सी एम योगी लगातार ये कह रहे हैं कि ट्रिपल इंजन की सरकार बनने से शहर से लेकर हर एक क्षेत्र का, हर एक वार्ड का विकास होगा, तो दूसरी तरफ अखिलेश यादव ने इन सभी बयानों पर कटाक्ष करते हुए कहा है कि यूपी में कानून का राज खत्म हो चुका है, कानून व्यवस्था ध्वस्त हो चुकी है। तो यही वजह है कि लगातार जो तमाम पार्टियों के दिग्गज नेता है वो भी दूसरे चरण के सियासी संग्राम में लोगों को अपने पार्टी में लाने का, यानी कि अपने प्रत्याशियों के समर्थन में वोट देने की अपील करते हुए नजर आए थे। तो, तो, तो तमाम पार्टियों के दिग्गज नेताओं ने दूसरे चरण के चुनावी प्रचार में अपनी पूरी ताकत झोंक दी थी।
तो कब voting होगी, नतीजे कब आएंगे, किन किन मंडलों में चुनाव है, प्राइम टीवी लगातार आपको ये बताने का प्रयास कर रहा है। सुबह सात बजे से ही हमारी पूरी टीम मतदान केंद्रों के बाहर मौजूद है, मतदान केंद्रों के बाहर की स्थिति दिखाने का प्रयास कर रही है और संवेदनशील इलाकों में किस तरीके से पुलिस फोर्स की तैनाती की गई है या संवेदनशील बूथों पर किस तरीके से निगरानी रखी जा रही है, ये भी हमारी टीम हर एक अपडेट आपको सबसे पहले पहुंचा रही है, क्योंकि प्राइम टीवी सुबह सात बजे से ही निकाय चुनाव को लेकर हर एक पल पल की या यूं कहे कि मिनट की अपडेट आप तक पहुंचा रही है। तो आपको बताते चले कि आज का चुनाव काफी दिलचस्प हो जाता है। अड़तीस जिलों की जनता आज अपने मत का इस्तेमाल करती हुई नजर आएगी। इस दौरान नौ मंडल भी हैं जहां जनता अपने मत का इस्तेमाल करेगी। तो नौ मंडल के अड़तीस जिलों की जनता लगातार अपने मत का इस्तेमाल आज सुबह सात बजे से करती हुई दिखाई दे रही है। तो, तो तकरीबन डेढ़ घंटे से ज्यादा का समय बीत चुका है और मतदान केंद्रों के बाहर लंबी कतारें देखने को मिल रही है। वहीं अगर आपको मंडलों की हम बात करें तो कुल नौ मंडल है जहां की जनता आज अपने वोट का इस्तेमाल करेगी। मेरठ मंडल, बरेली मंडल, अलीगढ़ मंडल, कानपुर मंडल, चित्रकूट मंडल, अयोध्या मंडल के साथ ही बस्ती मंडल की जनता आज अपने वोट का इस्तेमाल करती हुई नजर आएगी। तो नौ मंडल के अड़तीस जिलों की जनता आज सुबह सात बजे से ही मतदान केंद्रों के बाहर लंबी कतारों में देखने को मिली है। फिर चाहे वो युवा हो, चाहे वो पुरुष हो या चाहे वो महिलाएं ही क्यों ना हो, लगातार अपने क्षेत्र के विकास के लिए सभी मतदान केंद्रों पर पहुंचते हुए दिखाई दिए हैं। तो लगातार जो जनता है वो अपने मत का इस्तेमाल करती हुई नजर आ रही है, क्योंकि सुबह सात बजे से ही दूसरे चरण को लेकर के voting जारी है और दूसरा चरण सभी पार्टियों के लिए काफी अहम हो जाता है, क्योंकि जो है एक तरफ भाजपा के सामने अपने गढ़ को बचाने की चुनौती है, तो वही जो दूसरा चरण है तमाम विपक्षी पार्टियों के लिए उस गढ़ में सेंध लगाने की चुनौती है, उस गढ़ को जीतने की चुनौती है। तो तमाम पार्टियों के दिग्गज नेता भी दूसरे चरण के चुनावी प्रचार में अपनी पूरी ताकत झोंकते हुए नजर आए थे। तो आज दूसरे चरण की जनता सुबह सात बजे से अपने मत का इस्तेमाल करती हुई नजर आ रही है। तो ऐसे में प्राइम टीवी भी लगातार जनता से यही अपील कर रहा है कि आप अपने घरों से बाहर निकले, अपने मत का इस्तेमाल करें, क्योंकि ये आपकी पास एक बड़ा मौका है अपने शहर में विकास देने का, शहर में अपने विकास की एक रफ्तार देने का। यही वजह है कि हम लगातार जनता से अपील कर रहे हैं कि पहले मतदान फिर जलपान, क्योंकि आपका एक वोट आपके क्षेत्र के विकास को एक नई धार देगा। हमारी आज की खास पेशकश में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।